नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2025 के लिए विज्ञान का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तो पहला प्रश्न देख रहे हैं, क्लोरोफिल वर्णक का रंग है। क्लोरोफिल वर्णक का रंग है हरा। ऑप्शन नंबर ए सही है, हरा। अगला प्रश्न है, पाचन की क्रिया पूर्ण होती है। पाचन की क्रिया पूर्ण होती है यानी कि पाचन का पूरा काम निपटा लेता है कहाँ? तो छोटी आंत में। ऑप्शन नंबर सी सही है, छोटी आंत में पाचन की क्रिया पूर्ण होती है। अगला प्रश्न है, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, उपचयन। अगला प्रश्न है, कवक में पोषण की कौन सी विधि है? कवक में पोषण की कौन सी विधि है? तो मिथ्यजीवी। ऑप्शन नंबर बी सही है, मिथ्यजीवी। अगला प्रश्न है, मनुष्य के मुख गुहा में कितने जोड़े लाल ग्रंथियां पाई जाती हैं? मनुष्य के मुख गुहा में कितने जोड़े लाल ग्रंथियां पाई जाती है? तो तीन। ऑप्शन नंबर सी सही है। अमीबा का मुख्य भोजन है। अमीबा का मुख्य भोजन है तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, इनमें सभी हो जाएगा, इनमें सभी शैवालों का टुकड़े, बैक्टीरिया, इनमें तीनों हो जाएगा सभी। अगला प्रश्न है, स्वाद कलियां पाई जाती है। स्वाद कलियां पाई जाती है तो जीभ की ऊपरी सतह पर, जीभ की ऊपरी सतह पर स्वाद की कलियां पाई जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? निम्नलिखित में किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? तो पत्ती को। ऑप्शन नंबर बी सही है, पत्ती। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण द्वारा किसकी प्राप्ति होती है? प्रकाश संश्लेषण के द्वारा किसकी प्राप्ति होती है? तो ग्लूकोज। ऑप्शन नंबर सी सही है, ग्लूकोज। अगला प्रश्न है, इनमें कौन सी रचना द्वारा अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण होता है? इनमें कौन सी रचना द्वारा अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण होता है? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, कूटपात। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, प्रश्न है, ग्रहणी भाग है, ग्रहणी भाग है किसका? तो छोटी आंत की। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, ग्रहणी भाग है किसका? छोटी आंत का। अगला प्रश्न है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है अग्नाशय। ऑप्शन नंबर बी सही है, अग्नाशय। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा पीएच मान भास्मिक विलयन को दर्शाता है? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, नो हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तांबा और जिंक के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तांबा और जिंक के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो पीतल कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही है। एल्युमिनियम धातु का अयस्क निम्न में कौन सा है? एल्युमिनियम धातु का अयस्क निम्न में से कौन सा है? तो बॉक्साइट। ऑप्शन नंबर बी सही है, बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, सब, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ हीरा। ऑप्शन नंबर डी सही है, हीरा। अगला प्रश्न है, आवर्त सारणी के किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्व का धात्विक गुण क्या होता है? आवर्त सारणी के किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्व का धात्विक गुण बढ़ता है। ऑप्शन नंबर ए सही है, बढ़ता है। आवर्त सारणी के किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्व का धात्विक गुण बढ़ता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। परमाणु संख्या न कि परमाणु द्रव्यमान तत्व का अधिक मौलिक गुण है, इस कथन का प्रतिपादन किसने किया था? तो मोसले ने किया था। ऑप्शन नंबर बी सही है, मोसले ने किया था।